दालों की कीमतों में पिछले कुछ दिनों से आ रही गिरावट अब थमती दिखाई दे रही है। कम दामों की वजह से दलहन की आवक फिलहाल मंडियों में घट गई थी और इधर मिलर्स की मांग मंडियों में अब एकाएक बढ़ने के कारण सोमवार को ज्यादातर दालों की कीमतों में तेजी का माहौल रहा। अच्छी क्वालिटी के चना कांटे में मिलर्स की डिमांड जोरदार बनी हुई है, जबकि आवक कम होने के कारण दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। सोमवार को चना कांटा पचास रुपये बढ़कर बावन सौ रुपये प्रति क्विंटल पर पहुँच गया। चना दाल में भी मांग जोरदार रहने से पचास रुपए की तेजी देखने को मिली। उधर मसूर में निचले स्तरों पर खरीदारी एक बार फिर आती हुई नजर आई और आयातकों द्वारा कम दामों पर बिक्री रोक देने से मंडियों में इसके दामों में तेजी देखने को मिली। मसूर 25 से पिछहत्तर रुपये बढ़कर बासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल पर पहुँच गई है और तुअर में भी मांग अच्छी बनी हुई है, जबकि उपलब्धता सुगम न होने के कारण भाव में तेजी आ रही है। तुअर महाराष्ट्र सफेद तिहत्तर सौ से पिछहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल, जबकि कर्नाटक तुअर चौहत्तर सौ से छिहत्तर सौ और निमाड़ी तुअर छह हजार से इकहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करती दिखाई दी है। मूंग में भी लंबे समय के बाद डिमांड अच्छी निकलने और आवक जैसी होनी चाहिए वैसी न होने के चलते दामों में सौ रुपये की तेजी दर्ज की गई। मूंग बढ़कर सात हजार से तिहत्तर सौ और एवरेज छह हजार से छियासठ सौ रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करती दिखाई दी है। Bureau report, market times TV.